हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT DISSCUSSION CENTER में। जैसे कि दोस्तों आपको पता ही होगा, हम लोगों ने एक बहुत अच्छी लेक्चर सीरीज स्टार्ट की थी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, जिसमें हम बात कर रहे थे कैप्सूल्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के बारे में, कैप्सूल डोजेस फॉर्म के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के बारे में। आज हम उसका पार्ट टू लेकर आए हैं आपके लिए। तो चलिए आज फिर से 15 क्वेश्चंस होंगे, उनका डिटेल डिस्क्रिप्शन होगा, पॉसिबल उनके आंसर्स होंगे। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से शुरू करते हैं। Capsule shell are prepared by, yes बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। जैसे कि पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने कैप्सूल शेल के जो इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट था उसके बारे में बात की थी। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट कौन सा था? जिलेटिन था। कैप्सूल शेल जिससे मिलकर बनता है वो कौन सा, किससे बनता है? जिलेटिन से बनता है। तो यहाँ पर दो तरह के जिलेटिन हम बेसिकली पढ़े थे, टाइप ए जिलेटिन या फार्माजेल ए और टाइप बी जिलेटिन जिसको हम बोलते हैं फार्माजेल बी। तो टाइप ए जिलेटिन और टाइप बी जिलेटिन दोनों ही टाइप के जिलेटिन होते हैं जो कि कैप्सूल को प्रिपेयर करने के लिए यूज किए जाते हैं, टाइप ए और टाइप बी। चलिए तो यहाँ पर आंसर देखते हैं। करेक्ट आंसर तो क्या हो जाएगा? Both of the above. Yes, correct answer is C. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखिए इतने सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? The gelatin used in the manufacturing of capsules is obtained from the collagenous material by. Okay, process के बारे में पूछा गया है ये क्वेश्चन। किस प्रोसेस से, किस प्रोसेस से, किस केमिकल प्रोसेस से इसको हमने ऑब्टेन किया है? तो option A hydrolysis, option B decarboxylation, option C acetylation and option D conjugation. Yes, तो यहाँ पर हमारे पास कि-, अ, हमारे पास पॉसिबल जो मैकेनिज्म होती है तो वो कौन सी होती है? करेक्ट आंसर क्या होगा? हाइड्रोलिसिस। एक्चुअल में अगर देखा जाए, अगर हम बात करें जिलेटिन जो मैन्युफैक्चर किया जाता है, अगर हम बात करें इसको मोटे-मोटे तौर पर देखें तो जिलेटिन जो होता है आपका, अ, एनिमल सोर्स से, मतलब बॉन से या स्किन का, बॉन हो या फिर स्किन हो, इसका हम क्या करते हैं, एसिड या बेस की प्रेजेंस में, एसिड के थ्रू या बेस के थ्रू हम क्या करते हैं, हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं। क्या करते हैं? Hydrolytic extraction. Yes, तो इसको याद रखना। तो यहाँ पर सीधा समझ में आ रहा है कि हाइड्रोलिसिस प्रोसेस हो रही है। इसमें क्या हो रही है? हाइड्रोलिसिस प्रोसेस हो रही है। तो इस हाइड्रोलिसिस प्रोसेस के थ्रू आपका जो टिश्यू है, कोलेजन टिश्यू, वो ब्रेकडाउन होता है और ब्रेकडाउन होने के बाद जिलेटिन हमें ऑब्टेन होता है। इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? A. Correct answer is A. तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होने वाला हमारे पास? ए। चलिए चेक करते हैं करेक्ट आंसर क्या है। करेक्ट आंसर भी क्या ए है। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है? Gelatin IP should be comply with limit test for chloride, microbial limit, limit test of sulphate and sterility test.
ओके, चलिए तो यहाँ पर देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूँगा, जो जिलेटिन है आपके बायोलॉजिकल सोर्स से ऑब्टेन होता है और इसमें कंटामिनेशन के बहुत चांसेस होते हैं। ये वेरी प्रॉन या कह सकते हैं वेरी सेंसिटिव होता है माइक्रोबियल कंटामिनेशन के लिए। तो यहाँ पर इस जिलेटिन को जो हमें जो यूज़ करते हैं, जिलेटिन आईपी जिसको हम बात कर रहे हैं, इंडियन फार्माकोपिया में इसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है, वो आपका माइक्रोबियल लिमिट को से कंप्लाई करना चाहिए। मतलब उसका माइक्रोबियल लिमिट एक पर्टिकुलर माइक्रोबियल लिमिट से, जो कह सकते हैं कि बियॉन्ड नहीं होनी चाहिए, उसमें माइक्रोब का कंटेंट कम होना चाहिए, तो तभी हम उसको यूज़ कर पाएंगे। तो हमारे लिए जो टेस्ट होता है, जो जिलेटिन के लिए अगर बात करें जिलेटिन की टेस्टिंग या कह सकते हैं कि जिलेटिन की स्टैंडर्ड क्या हो सकता है, जिलेटिन का स्टैंडर्ड माइक्रोबियल लिमिट से हम लोग मेजर करते हैं। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B. B is the right answer. Yes, B is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं, question number 4, which of the following is water soluble cooling, uh, coating material used in a dosage form. Yes, यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन करना चाहूंगा, ये coating material, water soluble coating material used in the dosage form, water soluble gelatin, paraffin, shellac, nylon. Yes, तो यहाँ पर देखिए हम देखते हैं ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर देखते हैं पैराफिन वाटर इनसॉल्युबल होता है, शेलाक वाटर इनसॉल्युबल होता है और नायलॉन भी वाटर इनसॉल्युबल होता है। तो यहाँ पर हमारे पास केवल और केवल एक ऑप्शन बचता है, कौन सा, जिलेटिन, जो कि कैसा होता है, वाटर सॉल्युबल होता है। Gelatin highly water soluble material में आता है, जिलेटिन एक प्रोटीन होता है। यस, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, फोर्थ क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हमारे पास निकल के आएगा वो कौन, कौन सा होगा, A, A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, A is the right answer. By the addition of the which of the following the shell of the soft gelatin capsule shell may be made, made elastic. Elastic मतलब सॉफ्ट। क्या हम इसमें ऐड कर दें हमारे किसमें, क्या हम ऐड करते हैं हमारे किसमें, जिलेटिन शेल में। जिलेटिन शेल जो है आपका सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है। स्पेशली बात किसके बारे में हो रही है, सबसे पहले हमें ध्यान रखना है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बारे में हो रही है। तो मैं सबसे पहले आपको कीवर्ड को ध्यान रखना है, किसके सॉफ्ट जिलेटिन शेल कैप्सूल के किसके बारे में बात हो रही है, शेल के बारे में बात हो रही है। तो सॉफ्ट जिलेटिन का शेल जो होता है किस मटेरियल के थ्रू इलास्टिक होता है। देखिए बनता मेनली जिलेटिन से, लेकिन इसको सॉफ्टनेस या इलास्टिसिटी किस मटेरियल से प्रोवाइड करते हैं। देखिए बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, गेट एग्जाम, GPAT एग्जाम, देखिए रिपीटेशन हुआ है, गेट 2001 और क्वेश्चन फिर उसके बाद 2011 में भी आया, उसके अलावा बहुत सारे एग्जाम्स में देखा गया है। Polyethylene glycol, sorbitol, propylene glycol, dibutyl phthalate. यदि यहाँ पर, यहाँ पर बात करें पॉलीथाइलिन ग्लाइकॉल और प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल, ये भी आपके प्लास्टिसाइजर का काम करते हैं, लेकिन जब हमारे पास ऑप्शन में सॉर्बिटॉल दिया हो, जब हमारे पास ऑप्शन में सॉर्बिटॉल दिया हो तो हमारे पास प्राइमरी चॉइस क्या होती है, सॉर्बिटॉल होती है। आंख बंद करके हमें आंसर क्या लगाना है, sorbitol. Sorbitols are those, sorbitols is, uh, material, sorbitol जो होता है material, sorbitol is the material which is used as a plasticizer.
मटेरियल जो कि आपके सेल की मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूटिलाइज होता है। तो ये कैसे यूज किया जाता है? एज अ प्लास्टिसाइजर यूज करते हैं हम इसको, एज अ सॉफ्टनर यूज करते हैं, जो कि जिलेटिन की टेंसाइल स्ट्रेंथ को प्रमोट करता है, साथ ही साथ सॉफ्टनेस को भी ऑप्टिमाइज करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? B, B is the right answer. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 6, role of glycerin और sorbitol in the manufacturing of capsule shell as. Glycerin का रोल क्या होता है कैप्सूल सेल की मैन्युफैक्चरिंग में? चलिए ये एक और क्वेश्चन निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर दिया हुआ preservative, flavouring agent, opacifying agent, plasticiser. तो यहाँ पर प्रिजर्वेशन का काम ये करता नहीं। प्रिजर्वेशन का काम करने के लिए आपके पास पैराबेंस होते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड उसका सॉल्ट होता है, बोरिक एसिड, सॉर्बिक एसिड होते हैं, बाइसल्फाइड, सोडियम मेटाबाइसल्फाइड होते हैं। फ्लेवरिंग एजेंट के लिए आपका इथाइल वेनिलिन आप यूज करते हो तो वो ऑप्शन में, वो क्वेश्चन में है नहीं है। ओपेसिफाइंग एजेंट के लिए आप टाइटेनियम डाइऑक्साइड यूज करते हो। तो बचता क्या है हमारे पास? बचता क्या है हमारे पास? प्लास्टिसाइजर। तो मैंने आपको बताया था प्लास्टिसाइजर सब्सटेंसेस क्या करते हैं, आपके जो आपका जो कैप्सूल सेल है उसको सॉफ्टनेस या कह सकते हैं कि उसको टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। तो स्पेशली जो ग्लिसरीन का जो रोल होता है, ग्लिसरीन का जो रोल होता है वो प्लास्टिसाइजर का रोल रहता है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा अगर बेस्ट ऑप्शन अगर आपके पास आए ग्लिसरीन और सॉर्बिटॉल में से, तो आप सॉर्बिटॉल को प्रायोरिटी दोगे as compare to glycerin. Yes, लेकिन अभी यहाँ पर इस क्वेश्चन के हिसाब से जो हमारे पास जो करेक्ट आंसर होने वाला है वो क्या होने वाला है? डी, दिल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? The plasticiser used in the capsule shell is, कौन सा प्लास्टिसाइजर है जो कि कैप्सूल सेल में यूज करते हैं? सिलिकॉन, ग्लाइकोलेस्टर, टेल्क, ग्लिसरॉल। देखिए यहां पर एक चीज और याद रखना, जितने पॉलीऑल्स रहते हैं, जितने भी पॉलीऑल्स रहते हैं जो हम फार्मास्यूटिकल फील्ड में यूज करते हैं, वो या तो ह्यूमेक्टेंट का काम करेंगे, बेसिकली वो ह्यूमेक्टेंट का काम करते हैं पॉलीऑल्स, और इसके साथ साथ में वो प्लास्टिसाइजर का काम भी करते हैं। प्लास्टिसाइजर ऐसा नहीं कि अकेला पॉलीऑल्स ही प्लास्टिसाइजर का काम करते हैं, और भी मटेरियल होते हैं जो प्लास्टिसाइजर का काम करते हैं, लेकिन यहाँ पर कैप्सूल के लिए प्लास्टिसाइजर पूछा गया है। किसके लिए? कैप्सूल के लिए प्लास्टिसाइजर पूछा गया है। तो यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर ग्लिसरॉल जो है आपका क्या है, एक अल्कोहल है, पॉलीऑल्स है, जो कि किसका काम करेगा? प्लास्टिसाइजर का काम करेगा। इसलिए हमारे पास जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा वो निकल के आएगा डी डेली ग्लिसरॉल। यस, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Glycerol most commonly used opacifying agent in the capsule. Capsule के लिए सबसे ज्यादा मोस्ट कॉमनली ओपेसिफाइंग एजेंट कौन सा होता है? ओपेसिफाइंग एजेंट समझते हैं होता क्या है। ओपेसिफाइंग एजेंट वह सब्सटेंसेस होते हैं, ओपेसिफाइंग एजेंट्स वह सब्सटेंसेस होते हैं जो कि आपके कैप्सूल सेल को क्या बनाते हैं? ओपेक बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ओपेक। तो ओपेक बनाने का एडवांटेज क्या होता है? तो ओपेक बनाने का एडवांटेज ये रहता है कि ये आपके कंटेंट को, जो भी आपके कैप्सूल में कंटेंट हो, चाहे वो शेल में हो, चाहे वो आपके किस में हो, स्पेशली कैप्सूल के इनसाइड, तो ये कैप्सूल, जो कैप्सूल कंटेंट है उसको प्रोटेक्ट करते हैं। किससे प्रोटेक्ट करते हैं? ओपेसिफायर लाइट से प्रोटेक्ट करते हैं।
Protect the content from the light, या फिर हम कह सकते हैं to conceal the effect of light. Effect, light के इफेक्ट को मिनिमाइज करते हैं जिसके कारण हमारा प्रोडक्ट डिग्रेड ना हो बाय the photolysis process. उसके लिए हम ओपेसिफायर यूज करते हैं, ओपेक्स, ओपेक एजेंट यूज करते हैं, ओपेक्वेंट भी बोल सकते हैं इनको। तो यहाँ पर ऑप्शंस अगर देखें तो option A titanium dioxide, option B HPMC, option C iron and option D none of the above. तो दोस्तों यहाँ पर एचपीएमसी ये आपका फिल्म फॉर्मर एजेंट होता है, आयरन ये आपका एज सच यूज नहीं होता, आयरन आपके शेल में प्रेजेंट होता है और शेल में जो आयरन का कंटेंट होना चाहिए लेस देन 15 ppm होना चाहिए। तो हमारे पास जो ऑप्शंस बस, ऑप्शन जो बचता है इतने सारे ऑप्शंस में से जो करेक्ट ऑप्शन निकल के आता है वो टाइटेनियम डाइऑक्साइड। अगर हम बोले टाइटेनियम डाइऑक्साइड निर्विवाद रूप से सर्वश्रेष्ठ बेस्ट, बेस्ट ओपेसिफायर एजेंट होता है, सबसे बेस्ट ओपेसिफायर होता है, जो कि हम ना केवल कैप्सूल बल्कि टैबलेट में भी यूज करते हैं। टैबलेट कोटिंग के समय जब हम लोगों ने क्वेश्चंस किए थे तब याद करिए ओपेसिफायर से रिलेटेड भी क्वेश्चन आए थे। लेकिन ओपेसिफायर जो हम कैप्सूल में यूज करते हैं वो भी ओपेसिफायर आपके उसमें कौन सा एग्जाम्पल होता है, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल टाइटेनियम डाइऑक्साइड। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। Is the right answer. चलिए question number 9, in hard gelatin capsule the optimum moisture content of capsule shell is between. बहुत सारे ईयर्स, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन, उठाकर देख लीजिए, इतने सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शंस देखते हैं हम लोग। Option A 5 to 8%, option B 8 to 12%, option C 20 to 24% and option D 12 to 15%। जब भी हम जो हम, अ, जिलेटिन यूज करते हैं, जो भी जिलेटिन यूज करते हैं कैप्सूल बनाने के लिए, तो उसमें से कंप्लीटली मॉइस्चर को रिमूव नहीं किया जाता है, चाहे वो सॉफ्ट जिलेटिन के लिए हो चाहे हार्ड जिलेटिन के लिए, कुछ मॉइस्चर को छोड़ा जाता है ताकि थोड़ा सॉफ्टनेस बनी रहे कैप्सूल में, ठीक है ना। कैप्सूल में क्या बनी रहे, थोड़ी थोड़ी सॉफ्टनेस बनी रहे, ठीक है, थोड़ी सी क्या बनी रहे, आपकी सॉफ्टनेस बनी रहे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि इसको क्या करना पड़ेगा, आपको प्रॉपर वे में आपको मॉइस्चर को छोड़ना पड़ेगा। अगर ओवरऑल बात करें, जब भी हम कोई कुछ भी होता है, जैसे कि हम बात करें कि जो आपका, अ, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल जो होता है उसमें जो आपका कास्टिंग मेथड के थ्रू, आपका पिन मोल्डिंग मेथड के थ्रू आप कैप्सूल को प्रिपेयर करते हो, तो उसमें ड्राइंग स्टेप यूज करते हो, तो उस ड्राइंग स्टेप में फाइनली आप, अ, ट्रे ड्राइंग या ट्रक ड्राइंग यूज करते हो। उसी तरीके से आपका सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल जब मैन्युफैक्चर होता है तो उस समय आप, अ, वैक्यूम ड्राइंग यूज करते हो। तो ड्राइंग आप ऐसा एब्सोल्यूट ड्राइंग नहीं करते हो एकदम से, एब्सोल्यूट ड्राइंग मतलब 100% एकदम से ड्राइंग नहीं करते, कुछ ना कुछ मॉइस्चर को छोड़ा जाता है उसमें। तो यहाँ पर ओवरऑल बात करें तो मॉइस्चर के बारे में बात करें तो यहाँ पर देखेंगे तो टोटल 6 टू 16% मॉइस्चर कंटेंट कैप्सूल में होना चाहिए। अब यहाँ पर ये मेंशन नहीं किया गया 6 टू 16% जो मॉइस्चर कंटेंट है वो आपका किसमें है, हार्ड जिलेटिन में है या सॉफ्ट जिलेटिन। ये पूरा कैप्सूल की रेंज मैंने आपको बताई। अगर क्वेश्चन आता है पूरी कैप्सूल की रेंज के लिए तो आपको आंसर क्या करना है, सिक्स टू सिक्सटीन परसेंट। लेकिन यहाँ पर अगर स्पेसिफाई करूँ, ये मेंशन करूँ आपको कि हार्ड जिलेटिन में कितना होता है, सॉफ्ट जिलेटिन में कितना होता है, तो दोस्तों ये जानकर आपको आश्चर्य होगा कि सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में जो मॉइस्चर कंटेंट होता है वो कम होता है। कितना होता है, six to nine percent weight by weight. और वहीं आपका हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में जो मॉइस्चर कंटेंट होगा थर्टीन टू सिक्सटीन परसेंट कुछ बुक्स में लिखा है, और यहाँ पर अगर ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखें तो आंसर क्या हो रहा है, ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट। तो twelve to fifteen percent moisture content hard gelatin capsule में प्रेजेंट रहता है। देखिए क्वेश्चन पूछा गया हार्ड जिलेटिन कैप्सूल के बारे में, तो हमें हार्ड जिलेटिन कैप्सूल के बारे में लगाना है। अगर सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता तो यहाँ पर से अगर ऑप्शन देखते तो हमारे पास बेस्ट सूटेबल जो ऑप्शन निकल के आता वही निकल के आता, क्योंकि सिक्स टू नाइन परसेंट होता तो फाइव टू एट भी लगा सकते हैं। ओके चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, answer D, what is the limit of moisture content in hard gelatin capsule. ये NIPER का क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पर थर्टीन टू सिक्सटीन मेंशन है, यहाँ पर क्लियर मेंशन है thirteen to sixteen percent, ten to twenty percent, thirteen to sixteen percent, six to nine percent और वन टू फाइव परसेंट। तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारे पास वो कितना रहेगा, थर्टीन टू सिक्सटीन परसेंट, तेरह से सोलह प्रतिशत। इससे कम अगर होता है मॉइस्चर कंटेंट तो कैप्सूल क्या हो जाएगा आपका, स्प्लिट हो जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा, फट जाएगा। ज्यादा होने पर सॉफ्टनेस आ जाएगी, स्टिकीनेस आ जाएगी, तो प्रोसेसिंग में प्रॉब्लम होगी। ना कम होना चाहिए ना ज्यादा होना चाहिए। ओके ठीक है, चलिए उस पर मत जाइए, वो आंसर थर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट है। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए इसको अगर जैसे सोचे क्वेश्चन को हम चेंज कर दें, थोड़ा सा चेंज कर दें, हार्ड की जगह क्या कर दें, सॉफ्ट कर दें, क्या कर दें, हार्ड की जगह सॉफ्ट, तो ये आंसर करेक्ट हो जाता। तो मैंने दोनों हिसाब से इसको हम लोग करेक्ट कर सकते हैं इसको। Yes, soft gelatin capsule content twelve to fifteen percent moisture content, statement P. अब स्टेटमेंट क्यू क्या कहता है, hard gelatin capsule content six to ten percent moisture content. अभी अभी हम लोगों ने ताजा ताजा भी कुछ क्वेश्चन देखे हैं तो उसमें मॉइस्चर कंटेंट के बारे में बात किया गया है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल का मॉइस्चर कंटेंट ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट ना होकर कितना होता है सॉफ्ट का, सिक्स टू नाइन परसेंट या सिक्स टू टेन परसेंट। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर देखें तो सिक्स टू टेन परसेंट होगा। और यदि हम यहाँ पर बात करें हार्ड जिलेटिन कैप्सूल सेल का मॉइस्चर कंटेंट क्वेश्चन में जो स्टेटमेंट में क्या दिया six to ten percent, six to ten percent ना हो गया, वास्तविकता में कितना होता है ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट। तो इस हिसाब से देखें तो दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो गए, एक तरीके से इंटरचेंज हो गए, एक तरीके से क्या हो गए, इंटरचेंज हो गए। इसके कारण से पी और क्यू दोनों स्टेटमेंट क्या हो गए, रॉन्ग हो गए। तो हम यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है both of the above statement P and Q are true, true, statement P is true and Q is false, ये भी गलत है। Statement P is false and Q is true, ये भी गलत हो गया। तो हमारे पास राइट आंसर क्या निकल के आएगा, B is the right answer. B क्या आएगा हमारे पास, करेक्ट आंसर निकल के आएगा। ओके, तो चलिए, तो ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं, तो हमें इनको ध्यान से देखना है। Okay, B is the correct answer.
Yes, in the formulation of suspension the, for soft gelatin encapsulation, base adsorption of the solid to be suspended express. Base adsorption क्या होता है कि अगर हम देखें कि number of gram of liquid base, जो भी आप देखा होगा सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है उसमें लिक्विड मटेरियल को फिल करते हैं। तो लिक्विड मटेरियल को फिल करने के लिए आपको क्या यूज करना है, लिक्विड मटेरियल खाली तो फिल नहीं करते, मतलब इसके साथ में ड्रग भी होता है, ड्रग प्लस लिक्विड, तब जाकर इनकैप्सुलेबल मिक्सचर बनता है। मतलब ड्रग को मिलाओगे, ड्रग को किसके साथ में रखोगे, ड्रग प्लस, ठीक है, क्या क्या रखोगे आप, ड्रग प्लस लिक्विड बेस, इन दोनों चीजों को मिलाकर बना लोगे तब जाके क्या बनेगा, एक इनकैप्सुलेबल मिक्सचर बनेगा, जिसको आप इनकैप्सुलेबल मिक्सचर बनेगा, जिसको आप क्या करोगे, कैप्सूल में ले जाकर फिल करोगे। कौन से, सॉफ्ट जिलेटिन। ओके, तो बेस एड्जॉर्प्शन एक्चुअल में वह क्वांटिटी होती है किसकी, इस लिक्विड बेस की। लिक्विड बेस की वह क्वांटिटी होती है ग्राम में जो एक ग्राम ड्रग को, एक ग्राम ड्रग को कितना, वन ग्राम ड्रग को इनकैप्सुलेबल मिक्सचर में बदल दे। मतलब minimum quantity of liquid base which is required to convert one gram liquid, one gram drug into, into the encapsulable mixture. मतलब लिक्विड बेस कितना एक ग्राम ड्रग को लिक्विड बेस इनकैप्सुलेबल मिक्सचर करने के लिए लगेगा, रिक्वायर्ड होगा, उसको बोलते हैं हम बेस एड्जॉर्प्शन। तो इसके हिसाब से देखें the number of gram of liquid base required to produce capsulable mixture when mixed with 1 gram of solid, the number of ml of liquid, ये तो गलत हो जाएगा, एमएल कहां से हो जाएगा, तो ग्राम में थी, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। The number of grams of solid base required to produce capsulable mixture when mixed with 1 gram of solid, यहां पर सॉलिड बेस लिखा हुआ है, वास्तविकता में यहां पर क्या होना चाहिए था, लिक्विड बेस होना चाहिए था, तो इसलिए ऑप्शन भी गलत हो गया। The number of grams of liquid base required to produce a capsulable mixture when mixed with 10 gram of solid, ये गलत हो गया, यहां पर क्या होना चाहिए, 1 ग्राम। तो ये ऑप्शन ए ऑप्शन अगर देखें तो ये पूरी आपकी बेस एड्जॉर्प्शन की जो डेफिनेशन है उसको फिलफिल कर रहा है। The number of gram of liquid base to uh, required to produce capsular mixture when mixed with 1 gram of solid, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer. ये क्या हो जाएगा, राइट आंसर, उस पर ध्यान मत दीजिएगा, ए राइट आंसर है, ठीक है, A is the right answer. Spray drying and spray congealing method use to prepare, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये माइक्रो इनकैप्सुलेशन से लिया गया क्वेश्चन है। Spray drying and spray congealing method वाला क्वेश्चन है जो कि माइक्रो इनकैप्सुलेशन से लिया गया है। टैबलेट, माइक्रो कैप्सूल, कैप्सूल या फिर ऑइंटमेंट। यदि हम यहाँ पर देखें इसको, यदि हम यहाँ पर देखें, बात करें तो स्प्रे ड्राइंग और स्प्रे कंजीलिंग मेथड में तो क्या फर्क होता है। आपका जो कोर मटेरियल होता है, ये आपका मान लीजिए कोर मटेरियल है, इस कोर मटेरियल के ऊपर आपने क्या अप्लाई करना है, कोटिंग अप्लाई करना है। जब कोटिंग स्प्रे के फॉर्म में अप्लाई होती है और फिर उसको हम ड्राई करते हैं तो उसको बोलते हैं हम स्प्रे ड्राइंग, उस मेथड को बोलते हैं हम स्प्रे ड्राइंग।
और जब कोटिंग कैसी होती है, एक आपका जो कोटिंग जो होती है मेल्टेड मास के फॉर्म में होती है, मतलब पॉलीमर को मेल्ट करके हम अप्लाई करते हैं, तो इसके बाद इसको सॉलिडिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको कंजीलिंग प्रोसेस करते हैं। तो इस मेथड को क्या बोलते हैं, स्प्रे कंजीलिंग मेथड। तो स्प्रे कंजीलिंग हो या स्प्रे ड्राइंग मेथड हो, ये दोनों की दोनों मेथड जो होती है आपकी माइक्रो कैप्सूल्स को बनाने के लिए यूज करते हैं, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, बी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 14 नंबर का क्वेश्चन। A water soluble substance used to coating material in micro encapsulation process. Yes, micro encapsulation process के लिए कौन सा सब्सटेंसेस होता है जो एज अ वाटर सॉल्युबल हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर चेक करते हैं हम कौन कौन सा पॉसिबल हो सकता है। Polyethylene, silicone, hydroxyethyl cellulose, paraffin. Polyethylene हो, सिलिकॉन हो या पैराफिन हो, ये तीनों के तीनों कैसे होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल। ये भी वाटर इनसॉल्युबल, ये भी वाटर इनसॉल्युबल। लेकिन अगर बात करें सेलुलोज का डेरिवेटिव हाइड्रोक्सी इथाइल सेलुलोज, इसमें हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा हुआ है। ध्यान दीजिए दोस्तों, इसमें हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा, लगा हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है कैसा होगा, वाटर सॉल्युबल होगा, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C. C is the right answer, hydroxy ethyl cellulose. Yes, चलिए आंसर चेक करते हैं। यस, अब चलते हैं इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन। देखिए दो क्वेश्चन के आंसर पर मत जाइएगा, अभी मैं फिर से कोट कर रहा हूं, वहां पर कई बार आंसर हाईलाइटिंग गलत हो जाती है, लेकिन हमारा डिस्क्रिप्शन सही था, उसका आंसर 13 टू 16% था, अगर क्वेश्चन बदल दे तो 6 टू 9% था, और जो आपका क्वेश्चन किया था आपका बेस एडजॉर्प्शन वाला, तो उसमें फर्स्ट वाला आंसर ही करेक्ट था, तो इसलिए उस पर मत जाइएगा, ठीक है। हमें करेक्ट आंसर देखना है, उसमें क्या लगा हुआ उससे मतलब नहीं है, वो तो जज करने के लिए लगा हुआ है, अगर उसको लगाएगी, लगाए भी ना, उस आंसर को हाईलाइट भी ना करें, तब भी हमारा आंसर हमें क्लियर होना चाहिए, हमारे कंसेप्ट वाइज क्लियर होना चाहिए। Which one of the following drying method commonly used in the pharma industry for drying of soft gelatin capsule या सॉफ्ट सेल कैप्सूल? इसके बारे में मैंने आपको जब मॉइस्चर कंटेंट समझा रहा था तो इसके बारे में मैंने बता दिया था आपको हल्का। तो जो आपकी सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता है उसको ड्राई करने के लिए हम कौन सी मेथड यूज करते हैं? Truck drying, fluidized bed, fluidized bed drying, vacuum drying, microwave drying. देखिए बड़ी सोफिस्टिकेटेड होता है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में, मॉइस्चर कंटेंट को जो एलिमिनेट करते हैं बड़ी सोफिस्टिकेटेड मेथड से करते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि अगर आपने इनमें से कोई मेथड यूज कर दी, truck drying, fluidized bed drying या माइक्रोवेव ड्राइंग, तो आपका कैप्सूल, अ, खराब हो सकता है। तो हम ऐसी मेथड यूज करेंगे जो लो टेम्परेचर पर कैप्सूल से मॉइस्चर कंटेंट को रिमूव कर दे, तो उसके लिए वैक्यूम ड्राइंग बेस्ट मेथड होती है। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल की, आपके कह सकते हैं कि उसके, अ, ड्राइंग के लिए आप कौन सा मेथड यूज करोगे, आप वैक्यूम ड्राइंग मेथड यूज करोगे। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, C is the right answer. Yes, तो दोस्तों इस लेक्चर में 15 क्वेश्चन थे, जैसे कि हमारे हर लेक्चर में होते हैं, तो इसी तरीके से हम लोगों ने 15 क्वेश्चंस देखे। इसमें डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व किया, मॉइस्चर कंटेंट से रिलेटेड, प्लास्टिसाइजर से रिलेटेड, ओपेसिफाइंग एजेंट से रिलेटेड क्वेश्चन और फिर आपके ड्राइंग से भी रिलेटेड क्वेश्चन हम लोगों ने देखे। तो इसी तरीके से आप लोग लेक्चर का एंजॉय लेते रहिए, पढ़ते रहिए, एडवांटेज लेते रहिए और हमारे साथ जुड़े रहिए और अपना बहुत ख्याल रखिए। Thank you so much, take care, bye bye.